कॉंग्रेस पर वार राजनीती को लेकर कॉंग्रेस से गंभीर नहीं फैसले लेने के चुलते देशे हैं पीर प्यामोदी ने वाप फ्रांसुस को दिया भारत आने का न्योता गरीबी और जल्वायू परिवर तन्मी की चर्शन सबा में शौमिल हुए बीजेपी विधायक राकेश राठा और बसपा के छे विधायकों ने भी ली सदसे था शारुखान के बेटी आरेन खान जेल से हुए रहा क्रूस ड्रग केस में थे बाद देश में कोरोना के 14,312 नई मामले आए सामने पिछले 24 घंटों में बान सो रंच्वास संक्री में तो की हुई मौट नमस्कार उतर प्रदेश की खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अनुश्का सिंग यूपी के मौखे मंत्री और बाबा गंभीर नाद प्रिक्षेन ग्रह में चल रहे बीजेपी बैठक में शामिल हुए हैं आपको बता दे कि इस दौरान उन्होंने बस्ती और आजमगर के मंडल अध्यक्ष और प्रभारियों के साथ में बैठक की हैं मौखे मंत्री होगी आदे तराथ के साथ इस बैठक में प्रदेश प्रभारी रादा मोहन सिंग, प्रदेश अध्यक्ष स्वतंतर देव सिंग, गोरकपूर के चुनाव प्रभारी अरविंद मेनन वविवेक ठाकुर भी मौजूद रहे वया लीकर में कॉंग्रेस पार्टी की प्रतिग्या यात्रा पहुची जहाँ पर मजड़ाक इस टोल प्लाजा पर शेहर की सीमा में गुस्ते वक्त कॉंग्रेस के पदादिकारी वकारी करताओं ने इस यात्रा का जबरदस्त स्वागत किया इस दोरान यात्रा के अगवाई कर रहे नेताओं को फूल मालाओं के साथ लाद दिया गया और जंडे बैनर और पुस्टर के साथ तारिबाजी करते हुए यात्रा का स्वागत किया गया इस यात्रा में चल रहे निताओं ने कहा कि जनता के बीच जो वाइदे किये गए है उन पर जनता विश्वास कर रही है साथ ही आगामे दिनों में इस बात का पता चल जाएगा कि हमने जो वाइदे किये थे उनको पूरा करके दिखाएंगे प्लस्टू और ग्रेजुशन की पढ़ाई करती है उसको हम मुबाइल फॉन, स्मार्ट फॉन और स्कूडी देना काम करेंगे 27,000 रुपिया उन तमाम हम गरीब मज़व किसानों को देना चाहते हैं जो कही ने कही आज जॉप नहीं जिसके पास करोना की हालत से पुरी हालत हो गई है नतमाम मुझ़ों को लेके और खास करके जो गरीब किसान मज़व लोग हैं जो इलाज नहीं करा पाते हैं हमारी पर्तिक्या है कि हम 10 लाग तक उनका इलाज फ्री में करेंगे 20 लाग 20 लाग युवाओं को रोजगार देने का हमारा यह पर्तिक्या है इन पर्तिक्याओं को लेकर हम जंग जंग तक जा रहे हैं और मैं इतना ही कहना चबता चाहता हूँ, यह आगाज है कॉंग्रेस का उंसर्पर्टेशन है, और जो लोग उन्हें कॉंग्रेस को हलके में ले रहे हैं, वो गिर्पिया करके। और अनिस्विधाई भाजपा सरकार के लोगों तक पहुचाने का काम इस वक्त सरकार कर रही है, साथ ही केंदर सरकार और प्रदेश्य सरकार ने गरीबों को सौचाले और मकान देने का काम किया है, साथ ही पंडित दिंद्रियाल उपाध्याय और उज्वाला योजना केंतरग वही संभल में अकील और रह्मान खान के बीएसपी छोड़ने के बाद अब उनके समर्थकों ने भी पार्टी छोड़ दी है, जो ऐसे ही इसकी जौनकारी तमाम कारिकरता और नेता गड़ों में पहुची, उन सभी में खलबली मज़ गई, जहां सबसे पहली जौनकारी मिल देने का एलान कर दिया, जिसके बाद मुस्लिम बसपा, जला द्यक्ष रहे, रईस कोरेशी डेपी पार्टी से स्तीफा दे दिया. इस पार्टी में हमने ये महसूस किया है, कि इमानदार भफादार लोगों के इस पार्टी को जरूवत नहीं है, जाब इस लोगों की जरूवत है, जोके गुपरा करके हाई कमान को ये ऐसे काम कर रहे हैं। इस पार्टी अस्पिताल के संचालक द्वारा गलत बलड को चड़ा दिया गया था, जिसके वज़े से ये वक्की हालत बिगड़ गई और उसकी मौत हो गई। मरिस की मौत के बाद परिजन अब आरूपी अस्पिताल संचालक के पास पहुचे तो संचालक दे दबंगाई दिखाते हुए पेड़ित परिजनों को अस्पिताल से भगा दिया, जिसके बाद पेड़ित परिजनों ने पुलिस से शिकायत की, पुलिस ने भी इस मामले में पला जाड लिया जिसके बाद बुलिस दोरा कारिवाई ना होने से नाराज परे जनुने अब इसम मामले के शिकायद जलादिकारी अलीगड और एससपी अलीगड से की है जिस पर उन्होंने अस्पिताल प्रसाशन से जाच करवाने की बात कही है नारी शक्ती मिशन के तहत और यह में एक दिन के लिए बेटियों को अधिकारी बनाए गया इस मौके पर बेटियों ने मुख्याले कारियाले में जाकर अपना पदभार ग्रहन किया स्नेहा विश्णोही ने अपर पुलिस अधिक्षक कार्याले में जाकर एक दिन के लिए अपना चार्ट सम्हाला और चार्ज लेने के बाद ही फर्यादियों की समस्या सुनी और उनका निस्तारण भी किया गया अपर पुले सदिक शोगपनी इसने हाव विश्णोई सदर्ग महुला तिलक नगर की रहने वाली है और वो बारवी कक्षवा के छात्रा है माहिरादिका मिश्ट्रा ने समाच कल्यान अधिकारी का चार्ट समहला प्रद्धा पेंशन साधी अनदावन और गरीब सहाई लोगों को साधी का मुअबब उपर दिये जाए और प्रद्धा पेंशन साथ साल से उपर की जो लोग है उनने पैंशन दिलाई जाए तो उनको अच्छे से सुना गया और जो भी कागल थे उनके बारी बात सुनी गई और उनकी लिए कारिवाही की जाएगी और उनको नए दिलाए जाएगा मिर्दा पर जन्बत के जला मुख्याले पर किसानों को पराली का फायदा बताने के लिए चार प्रचार बाहनों को जलादिकारी प्रवीर निलक शुकार ने हरी जन्डे दिखा कर रवाना किया उन्होंने बताए कि पराली से कई नुकसान होते हैं इसे किसान समझे और उसे खाद बनाकर अपनी आमदनी को बढ़ाने का काम करें कि विभाग की जन जागरुकता अभियान के तहट फसल अवशेश को अचित प्रबंदन कर खेत और पर्यावरन को नुकसान समझे बचवारी का कार इस वक्त जारी है किया है रख जाता है और उसको खिसानों के द्वाना जला दिया जाता है और उससे भूमनी की जो उद्वरक सकती है वह भी कम होती और वायू प्रदूशन भी होता है इसके लिए किसानों में जागरूप पंद करने के लिए हमने ये दो प्रचार वाहन बेज़े हैं ये जनपत के सबी हमारे ब्लोक्स में जाकर के प्रचार करेंगे और किसानों को जागरूप करेंगे कि पराली जलाने के क्या नुकसान है और इसमें क्या दंड का प्राविदान है और इसके अलावा पूर्न रूप से सुरक्षित महसूस कर रही है पहले की सरकार में महिलाएं घर से निकलने के लिए सौ बार सोचा करती थी लेकिन अब महिलाएं निडर होकर बहार निकल रही है सरकार के उपलब्दियों के बारे में लोगों के पीछ रहते हुए बहिलाओ के हित में भी उन्होंने बात की प्रदान मंत्री जी ने उत गाटन भी किया है तो दीरे दीरे डेवलप्मेंट हो रहा है कुछ पहले था कि पिछड़ा था लेकिन अब आगे बढ़ रहा है हमें हमारा देश के साथ बुलंज शेहर में हाई टेंशन लाइन का तार तूट कर गिर गया तार तूटने के वज़े से चापेट में आया आट वर्षी अबालक के उसमें जुलस गया मैं सिकंद्राबाद विधानसभा शेत्र के गाव आढ़ा में प्रात्रबिक स्कूल के में गेट से सट कर जा रही हाई टेंशन लाइन का तार अचानक तूट गया तार की चापेट में आगर प्रात्रबिक स्कूल में पढ़ने वाले दुदिय कक्षवा के चात्र प्रशानत उसमें जुलस गया घायले शात्र को गंभीर हालत में इलाज के लिए सिकंद्राबाद इस्तिन नवीन हास्पिटल में भढ़ती कराई किया है ग्राम प्रधान ने आरोप लगाते हुए कहा कि चार महीने पहले से प्रात्रमिक स्कूल के बहार लगे ट्रांस्पॉर्मर और लाइन शिफ्ट करने के लिए अप्लिकेशन दी गई थी साक्षन और साक्षन स्तर पर प्रात्मिक स्कूल में पढ़ने वाले चोटे-चोटे बच्चों के लिए सुरक्ष्या कारणों के चलते ट्रांस्पॉर्मर हटाने के लिए प्रात्ना पत्र दिया गया था इधर से गुम्देवा रहा था वाचिंग कर आथा जब दो बच्चे चिल्लाए और मैं देखा बच्चे हाप मैं पर दंडा लिया और डंडा लेए सबस्क्राइब बच्चे को अध्या वहां से जो तो पढ़ता है बच्चा बच्चा प्रामर इस्पूल में परता है अच् और पकड़ा था और एक तार दस दिन पर और तूटा था भी स्कूल में जो बिस्कूल के विल्डिंग है उसके उपर कर तार जा रहे हैं ग्राउंड के उपर कर तो विकानपूर से एक अनोखा मामला सामने आया जहां पत्नी ने अपने पत्नी की मुहबबत के लिए अपने साथ फेरो को भुला दिया और खोद उसकी शादी उसके प्रेमी से करवा दी इतना ही नहीं पति के सामने ही पत्नी ने प्रेमी से साथ फेरे लिए और दोनों की शा करते थे लेकिन कोमल की शादी पंकज से करा दी गई और शादी के बाद कोमल की पंकज से पत्री नहीं खाई और जब पंकज को इस पूरी बात का पता चला तो उसने खुद ही अपनी पत्नी कोमल की शादी उसके प्रेमी के साथ करा दी वही सकी केद्र में इस शादी को पूर कर्ज के बोज तले दबे किसान ने खेत में फासिल लगा कर अपनी जीवन वीला को समापत कर लिया सुसाइड नोट में लिखा मिला कि खाद न मिलने से मानसिक तनाओ के चलते वो आत्मत्या कर रहा है गाउ मसा और खुर्द के रहने वाले प्राथी पहलवान सिंग ने थाना कोद वाली प्रभारी निरिक्षक ललिदपूर को बताया कि प्राथी का भाई किसानी करके अपने बच्चों का भरन पोशन करता था प्राथी ने तहरीर दे कर बताये कि मेरा भाई लगातार दो तेन दिन से खाथना मिलने से काफी ज़्यादा परेशान था और वो मानसिक रूप से पेड़ित चल रहा था वैं फदापूर के हत गाम नगर पंचायत प्राथान नंत्री आवास पात्रधार को ने सरकारी करमचारी उपर पैसे मांगने का आरोप लगाया है जिसके कारण रुपे नहीं देने के चलते पात्रों का आवास सूची से नाम हटा दिया गया जिसके बाद पेड़ित महिला कच्चे आवास पे रहने को मजबूर है पेड़ित महिला ने बताया कि ओच्छा अदिकारियों को इस पूरे मामले से अवगत कराने के बावजूर उसके प्राथना पत्र पर अभी तक कोई भी सुनवाई नहीं की गई है डियम के डियम साब किया भी गये हैं वहाँ भी कोई सुनवाई नहीं हो रही है और हमारा घर कच्चा है हम लोग पात रहें आगरा के थाना सिकंद्रा में एक करमचारी के हत्या का S.S.P. आगरा ने खुलासा कर दिया है करमचारी ने गाड़ी खराब होने पर दो लोगों से मदद ली थी जिसके बाद करमचारी का श्व मुरैना से बरामत किया गया था लूट के इरादे से कि दो आरोपियों ने करमचारी के हत्या की थी इस मामले में गिरफतार आरोपी अर्जुन पहले से ही दो हत्याकार्ट को अंजाम दे चुका है देखे दिरांक 18 दसको सरी टोयटा के जो एक करमचारी थे वो गायव हो गया थे और उकी गाड़ी एक जगे खड़ी मिली थी इनकी जो डेटवर्डी है वो 19 दसको मुरहना में मिली थी और वहीं पर इसमें कारवाई शुरू हुई और 21 दसको थाना सिकंद्रा में इनका मुकदमा लिखा गया मुकदमा का इन्वेस्टिकेशन आपके नरिशन में शुरू हुआ है और इसका आज अनावरन हुआ है इसमें दो अपरादी अरजून शर्मा और अमन शर्मा पकड़े गये हैं इसकी में जो इसके पीछे मोटिव रहा है वो दिना कठारे को लोटते समय इनकी गाड़ी जो जो आज पकड़े गए हैं इन्होंने उनकी गाड़ी निकालने में अनने लोगों साथ मदद की थी जब गाड़ी बहां निकल गई तो इनमें आपस में थोड़ा दोस्ती हो गई और ये फिर साथ-साथ दावत खाने के लिए निकले बीच में दोनों जो किमिनल्स हैं इनकी की नियत खराब हुई और उन्होंने इन लूट पार्ट करने के लिए के इनके इनके से परवार किया और इनकी हत्या की इनके पास जो समान था जो चेक प्रप्यूख थी जो रूपया था वो इन्होंने लूट लिया और इसके बाद basketball को को दिकी में डालकर मुरेना फेंक्र आकर इन्होंने बापिस लाकर गाड़ी खड़ी कर दी इस केस के वरकाउट होने में उनके पास से जो टोल की जो रसीदे मुरहना जाते से में वो बना माद हुई है जो उनकी चेक्वूख पास्वूख है वो बना माद हुई है जो तमंचा है उनके पास वो बना माद हुआ औ मिर्दापुर के कट्राकोतवाली इलाके के क्रश्णापरी कॉलोनी में दो चोर एक घर में चोरी की नियत से घुसे हुए ते खट-पट की आवाज सुनकर परिवार के लोगों की नींद खुली चोर को देखकर शोर मचाने पर कॉलोनी वासी भी जाग गए वहीं पबलिक ने आपको फिलाल पूस मॉटम के लिए मेज दिया गया है अशाद हुआ जगड़ा हुआ थोड़ा तो उस प्रद्रिश्च में जो है उसको चोटे आई थी और चोटे आने के बाद जो है उस बिक्ति की एक चोर की उसमें मृत्ति हो गई है लखींपूर खीरी में आगामी त्योहार धंतेरस और पावली के मदे नजर जिले में शांतियों और कानून व्यवस्था और प्यापारियों की सुरक्षा के मदे नजर का जबो बाद आजरो भीड भाड़ वाले स्थानों में समस्त थानों द्वारा दंगान यंत्रन उपक पुलिस अधिक्षक द्वारा सदर्वा खीरी शेत्र में पैदल गश्थ कर सुरक्षा व्यवस्था वा आवश्चक प्रबंधों का निरिक्षन किया गया है महराजगन जिजले में बढ़ रही बाइक चोरी की घटनाओं के बीच एक रहत देने वाली खबर सामनी आई है जहां सदर कोतवाली पुलिस बाइक लिफ्टिंग गैंग के दो आरोपियो सहीत एक बाल अपराधी को गिराफतार किया है जिसके कबजे से चोरी की आर्ट मोटर साइकल बरामत कर ली गए है यह आरोपी मोटर साइकल चुराकर पड़ोसी रास्ट्र नेपाल में बेच दिया करते थी बीते काई दिनों से जनपत के अलग अलग थाराशेतर मिताबर तोर बाइक चोरी की घटना इस लगातार सामने आ रही थी बाइक लिफ्टिंग गैंग का खुलासा करते हुए पुलिस अदिक चुक ने बताए कि यह गैंग काफे दिनों से सक्क रिया था आयूब, इम्रान और एक बाल अफरादी है जुविनाइल है इन तीनों के कब्जे से आच चोरी की मोचो साइकले बरामत की गैंग का एक अब्युक्त भादा हुआ है उसकी अमतलास कर रहे हैं वो मिल जाएगा तो काफी बड़ी संख्या में और मोचो साइकल मिलने की संभ हमारे अगली कबर और यह से है जहां राजुमंत्री ने तीस अक्टूबर को विवादत राम जन्म भूमी पर राम भक्तों के द्वारा ध्वज़ा फैराने पर एक बयान दिया है क्रेशी राजुमंत्री लाखन सिंग ने मुलाइम सिंग यादो पर निशाना सादा है और क इसके बाद से फर्दूस्री सरकार वनी उन्होंने जो समाजवादी पार्टी के मुख्या थे उन्होंने घोषणा की थी कि हम वहां पर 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 नहीं मारने देंगे इसके बाद जो हमारे राम भक्तों को गोलिया चला के जो सही बगे तो और 30 अक्टूबर को वहां पर उनक बहुत ही गौरबानवित है गौरब का दिन है आज के ही दिन और आज तो उसके पर पेच में जो हमारे राम भक्तों पर जिन्होंने गूलिया चलाई थी सहारनपूर में जैसे ही नए एससपी आका शितोमर ने चार्ज सम्हाला है उसके बाद से चाहे वो नशात असकर हो या फिर अन्य अपरादी सबकी धर पकड़ तेजी के साथ जोरी है इसी क्रम में आज सहारनपूर के थाना सरसावा पुलिस वक्राइम ब्रांच को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है आपको बता दे कि सरसावा निवासी अशोक को नौक्टूबर को अग्यात व्यक्ति द्वारा इंटरनेट कॉलिंग के मादियम से 20 लाख रुपे की रंगदारी मागी गई थी जिसके संबन्द में पीडित ने थाने में शुकायत दर्च कुराइटी जिस पर पुलिस सादिक शुक्तवारा मामले का ततकाल संग्यान लेते हुए अपयुक्तों को गिरफ़तार कर लिया गया है उनको इंटरनेट कॉल के माद्यम से इक दो दिन में लगातार आठ कॉल की गई थी जिसमें उनको कहा गया था कि 20 लाख रुपे की फिरौती मांगी गई थी और कहा था कि अधियो फिरोधी की डिमांड को पूरी नहीं करेंगे तो उनको और उनके बेटे को जान से मार दिया जाएगा इसके बाद पुलिस ने उनको सुरक्षा उपलब्द कराई और हाई टेक सरवलांस के माध्धम से इन अभियुक्तों को ट्रेस करना शुरूर किया ट्रेस करने के बाद हम लोगों ने तीन अभियुक्तों को उसमें से ट्रेस किया है और इसी के साथ उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलाल इतना ही देश दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बढ़े रहें प्राइब टीवी के साथ नमस्कार झाल झाल प्राइब तमाम खबरों में प्राइब प्राइब टीवी के साथ नमस्कार